अस्सलाम वालेकुम जी, इस लेसन में हम Adobe XD के अंदर repeat grid को इस्तेमाल करना सीखेंगे और देखेंगे उसका क्या बेनिफिट है। तो सबसे पहले हमारे पास जो स्क्रीन है इसके अंदर कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे डिफरेंट रेसिपीज़ नज़र आ रही हैं और हम डिफरेंट रेसिपीज़ की इमेजेस को प्लेस करना चाहते हैं और उसको रिपीट करना चाहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात यह है कि यहाँ पे आपको एक कार्ड नज़र आ रहा है और यही कार्ड रिपीट होगा फॉर द अदर रेसिपीज़। इसका स्टाइल, इसके कंटेंट, इस इसका जो लेआउट है वो सारा कुछ रिपीट होगा। सो, इसको हम क्या करेंगे, मैंने सारे को सेलेक्ट किया और इसके बाद राइट साइड से मैं प्रेस करूँगा repeat grid को, ठीक है। और अब ये मेरे से पूछता है कि आपने इसको रिपीट राइट साइड पे करना है, इसको हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल में लेके जाना है या इसको वर्टिकल स्क्रॉल में लेके जाना है, ठीक है। तो मैं इसको कहता हूँ कि मैंने इसको वर्टिकल स्क्रॉल में लेके जाना है। तो सिंपल इस बार को क्लिक करके ड्रैग करें and you can duplicate the cards, ठीक है जी। इसको हम डुप्लीकेट कर लेते हैं और इस आर्ट बोर्ड की जो हाइट है उसको चेंज कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब आप इसकी हाइट को चेंज करेंगे तो आपको यहाँ पे एक डॉटेड लाइन नज़र आएगी। इसका मतलब है कि स्क्रीन का जो एक्चुअल साइज़ है वो डॉटेड लाइन तक है, इसके नीचे जितना भी कंटेंट है वो स्क्रॉल में नज़र आएगा। जब हम स्क्रीन को स्क्रॉल करेंगे तो ये बाकी कंटेंट हमें ऑन स्क्रॉल नज़र आएगा। तो ये कंटेंट हमने रिपीट कर दिया, ठीक है जी। अब इसके बाद हम इमेजेस प्लेस करना चाहते हैं, तो मेरे पास कुछ इमेजेस प्लेस्ड हैं जो मैंने सेव की हैं। मैं डेस्कटॉप पे जाता हूँ और यहाँ से जाके इमेजेस ओपन कर लेते हैं और मैं इन चारों इमेजेस की सिलेक्शन करता हूँ और इसके बाद मैं ड्रैग करके इस कंपोनेंट के ऊपर ये जो repeat grid का हाईलाइटेड है मैं इसके ऊपर इसको रिलीज़ करूँगा। तो let's see कि इसको रिलीज़ करने से हमारे पास क्या रिजल्ट्स आते हैं। I just released the images. तो मेरे पास चार इमेजेस थी और जो repeat grid के अंदर ये वाला स्पेसिफिक कंपोनेंट था ये हमने फोर टाइम्स रिपीट किया और अगर हम इसको ज़्यादा दफ़ा रिपीट करते तो ये दोबारा से फर्स्ट इमेज और सेकंड इमेज से स्टार्ट कर देता। जैसे कि अगर मैं इसको मज़ीद एक्सपैंड करूं तो आप देखिएगा कि जो फर्स्ट इमेज थी वो दोबारा से रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि हमने चार इमेजेस इसको असाइन किए हैं। So this is the benefit कि आप repeat grids के अंदर जो अपनी इमेजेस हैं उसको भी बड़ी आसानी से इफेक्टिवली प्लेस कर सकते हैं। आप मज़ीद जो अपने कंपोनेंट्स के अंदर जो डिस्टेंस है उसको मेंटेन कर सकते हैं और जब आप डिस्टेंस मेंटेन करेंगे तो बिटवीन ऑल द कार्ड्स ये उस डिस्टेंस को चेंज करेगा।
ठीक है, so this is another benefit. और इसके अलावा हमारे पास एक और इसका बेनिफिट है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम इसके हेडिंग्स को और जो इसके सब हेडिंग्स हैं उसको चेंज करना चाहते हैं सारे कार्ड्स के अंदर, उसको भी हम बड़ी आसानी से repeat grids के अंदर चेंज कर सकते हैं। तो मैं गूगल क्रोम पे जाता हूँ और यहाँ से जाके हम एक नोट पैड ओपन कर लेते हैं। ठीक है, ऑनलाइन नोट पैड, और यहाँ पे कुछ राइट करते हैं। ठीक है, जैसा कि लेट्स राइट फ्रूट्स। ठीक है, तो मैं एंटर प्रेस करूँ और नीचे जाके मैं करता हूँ वेजिटेबल्स। उसके बाद हम राइट करते हैं जूसेस, और इसके बाद हम इसी को रिपीट कर लेते हैं। ठीक है जी, इसको रिपीट करने के बाद मैं फाइल में जाता हूँ और इसको मैं कर लेता हूँ सेव एज। इस फाइल को एक नाम देते हैं, that is going to be the article headings. इसको मैं सेव करता हूँ इमेजेस के अंदर आर्टिकल हेडिंग्स सेव। वापस XD में आता हूँ, इन इमेजेस वाले फोल्डर को ओपन करता हूँ और अब जब मैं डॉट टी एक्स टी फाइल को ड्रैग करके प्लेस करूँगा इस स्पेसिफिक कंपोनेंट के ऊपर, तो देखिएगा ये क्या करता है। जो फर्स्ट लाइन में टेक्स्ट था उसने उसको प्लेस कर दिया इस repeat grid के फर्स्ट कंपोनेंट के अंदर, जो सेकंड लाइन पे था उसको प्लेस कर दिया सेकंड जो कंपोनेंट है उसके ऊपर, और इसी तरह से वो उसको रिपीट करता जाएगा। ठीक है, तो this is the benefit for creating the repeat grids. आप डिस्टेंस जो बिटवीन द कार्ड्स डिस्टेंस है उसको आसानी से मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपने कंटेंट प्लेस करना है तो कंटेंट बड़ी आसानी से प्लेस किया जा सकता है, even the text. So see you in the next lesson. Thank you so much.